जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। 19 अक्टूबर को साल का सबसे सुंदर चंद्रमा के दर्शन होंगे। 19 अक्टूबर को शरद पूर्णमासी है। शरद पूर्णमासी का विशेष महत्व होता है और साल में यह एक दिन ऐसा आता है जब चंद्रमा अपनी किरणों से अमृत की वर्षा करते हैं। शरद पूर्णमासी को चंद्रमा के दर्शन करते समय आप अपनी मनोकामना बोलें। शरद पूर्णमासी को भगवान श्री कृष्ण ने महारास किया था। काफी लंबी रात थी। भगवान ने चंद्रदेव को आशीर्वाद दिया और आदेश दिया कि वह अमृत की वर्षा करें। शरद पूर्णमासी वाले दिन चंद्रदेव स्वयं धरती पर विराजमान थे और उन्होंने अमृत की वर्षा की थी। इस दिन सभी देवता पृथ्वी पर आए हुए थे और सभी ने भगवान श्री कृष्ण के महारास को देखा। इस दिन बहुत ही अच्छा दिन होता है कि इस दिन आप अपनी मनोकामना के लिए, पुत्र धन प्राप्ति के लिए जो भी उपाय करेंगे उसका विशेष महत्व होता है। कार्तिक मास इसी दिन से शुरू हो जाता है। इस दिन आप निम्न उपाय कर सकते हैं। इस दिन चंद्रमा की तरफ देख अपनी मनोकामना बोल करके और खीर का प्रसाद बना करके चंद्रमा की किरणों में रखें। माना जाता है ये अमृत बन जाता है। और अपनी मनोकामना बोल करके, जो भी मनोकामना बोल करके भगवान विष्णु का भोग लगा के तुलसी पत्र इसमें डाल करके अगर खाते हैं तो मनोकामना पूरी हो जाती है। आप सभी ने देखा होगा कि पहले जिनके संतान नहीं होती थी वो अनुष्ठान करते थे और अग्निदेव उनको खीर का प्रसाद देते थे संतान प्राप्ति के लिए। तो खीर का प्रसाद बहुत ही पवित्र चीज है और आप इस दिन देसी घी का खीर का प्रसाद बना करके आप जरूर चंद्रमा के उजाले में रखें, यानी खीर बना करके उसमें थोड़ा सा गाय का घी डाल के और पंचमेवा डाल के उसे चंद्रमा की किरणों के सामने रख दें। दूसरे दिन भगवान का भोग लगा करके उसे खाएं पति पत्नी। दूसरा है, इस दिन तुलसी के सामने शाम के समय दीपक जरूर जलाना चाहिए। तुलसी के सामने दीपक जला करके परिक्रमा करें, अपनी मनोकामना बोलें। भगवान विष्णु के सामने आप संतान गोपाल मंत्र का इस दिन जाप कर सकते हैं, बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन आप भगवान के सामने आटे का चौमुखी दीपक जला करके ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करेंगे तो आपकी कुंडली के सारे दोष दूर हो जाएंगे। इस दिन पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाने का विशेष महत्व है। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके परिक्रमा करें, पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। साथ ही माता लक्ष्मी का वास होता है पीपल वृक्ष में पूरे महीने, कार्तिक के महीने। तो पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाने से अपार धन की प्राप्ति होती है, हर प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है।
इस दिन आप भगवान के सामने तुलसी पत्र जरूर अर्पण करें। साथ ही आपको यह कार्य भी करना चाहिए जो मैंने बताए हैं, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। साल का सबसे बढ़िया और बड़ा दिन है ये। इस दिन आप जो भी उपाय करेंगे उसका कई गुना फल आपको प्राप्त होगा। तो इस दिन चंद्रदेव के दर्शन करते हुए आप अपनी मनोकामना जरूर बोलें। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्ण।